नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में और हम लोग हैप्पीएस्ट माइंड में देखेंगे कैसे हम लोग को एंट्री लेना है और चार पांच स्टॉक के बारे में और डिस्कशन करेंगे कि हम लोग को कैसे आगे कोर्स ऑफ एक्शन रखना है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। बात करें हैप्पीएस्ट माइंड की तो आईटी क्षेत्र की एक दिग्गज कंपनी है और अशोक सिट्टा जी इसके फाउंडर और चेयरमैन है। तो हैप्पीएस्ट माइंड की बात करें तो क्वार्टरली रिजल्ट इसका बहुत ही शानदार आया है और प्रॉफिट करीब 16.1 percent year on year basis पे जंप किया है और प्रॉफिट करीब रहा है दोस्तों 48.92 करोड़ का। और इस क्वार्टर में करीब प्रॉफिट रहा है 48.92 करोड़ का। वहीं पिछले साल की हम लोग बात करें तो पिछले साल प्रॉफिट करीब 42.15 करोड़ रहा था। और रेवेन्यू में भी हम लोग को अच्छा खासा इंक्रीज होते हुए दिखा है और रेवेन्यू करीब 47.2 परसेंट इंक्रीज होके 283.94 करोड़ रहा है। वहीं पिछले साल की हम लोग बात करें तो 192.84 करोड़ का रहा था। तो रेवेन्यू में भी हम लोग को अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिल रहा है। हैप्पीएस्ट माइंड में एक साउंड कंपनी है एक। और इधर हम लोग को टेक स्टॉक्स में लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था, उसी क्रम में हम लोग को हैप्पीएस्ट माइंड में भी अच्छा खासा फॉल देखने को मिल रहा है। और उसका मेन रीज़न है हैप्पीएस्ट माइंड का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो था वो करीब 140 क्रॉस कर चुका था दोस्तों और बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो भी हो चुका था। इसके कारण हम लोग को अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल रहा है और करीब प्राइस टू अर्निंग रेशियो अभी 100 के करीब आपको मिल रहा है। तो 100 के करीब भी थोड़ा ओवर वैल्यूड ही माना जाता है, लेकिन जहां पे ग्रोथ रहता है और अर्निंग पोटेंशियल आपको अच्छा दिख रहा है वैसे स्टॉक में आप लोग को बाई करके चलना रहे इंस्टेड पी हाई हो, क्योंकि जो क्वालिटी स्टॉक है जिनका प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी हाई है लेकिन ग्रोथ पोटेंशियल और अर्निंग पोटेंशियल दोनों शानदार है, वैसे में आप लोग बाई करके चले कोई दिक्कत नहीं होगा लॉन्ग टर्म में। और बात करें हम लोग हैप्पीएस्ट माइंड की चार्ट एनालाइज करके तो हम लोग जो मेथड सीखते हैं पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो एक ट्वेंटी का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा, और दूसरा इंडिकेटर हम लोग 200 डेज का मूविंग एवरेज को लगाते हैं, और तीसरा इंडिकेटर हम लोग लगाते हैं पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी बोलते हैं, जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तो अभी हम लोग फिलहाल की बात करें हैप्पीएस्ट माइंड में तो कब हम लोग बाई करना पसंद करते हैं दोस्तों, हमारे जो पुराने व्यूअर्स हैं वो जानते होंगे। तो अगर प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही अगर ज़्यादा दूर चला जाए वैसे सिचुएशन में हम लोग कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ F I I D I I का कुछ सेलिंग आ सकता है। इसलिए हम लोग बाई करना पसंद करते हैं जब प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में चले, या बेस्ट होता है 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के नीचे चले। तो हैप्पीएस्ट माइंड में हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है और इसमें लगातार डाउन ट्रेंड चल रहा है। तो यही बात हम लोग हर वीडियो में भी बात करते हैं कि कभी भी आप लोग डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग ना करें। मान लीजिए ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं तो बार बार डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना चाहिए, क्योंकि बार बार डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग करने से आपका किसी भी स्टॉक में minus twenty percent thirty percent तक जा सकता है।
तो अभी फ़िलहाल की हम लोग बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में चल रहा है और इस पिवट पे आ चुका है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे थे ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट नीचे की तरफ था, तो इसलिए बोले थे कि बहुत ही ज़्यादा नीचे फॉल कर सकता है। अगर जिधर भी ब्रेकआउट होता तो ज़्यादा मोमेंटम के साथ होता, इसलिए नीचे की तरफ हम लोग को ब्रेकआउट दिख रहा है और प्राइस फॉल कर रहा है। तो, तो फिलहाल इस पिवट पे आ चुका है दोस्तों। अगर यहाँ से भी एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल अगर आपको दिखता है हैप्पीएस्ट माइंड में तो यहाँ पे बेझिझक एंट्री ले ले, क्वालिटी स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में आपको वेल्थ बनाकर ही देगा। प्राइस टू अर्निंग रेशियो जरूर हाई है, लेकिन एसआईपी कीजिएगा तो एसआईपी करने से आपको प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी मैनेज हो जाता है, क्योंकि हम लोग एक बार में पूरा क्वांटिटी बाई नहीं करते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ से भी फॉल करता है तो हम लोग नीचे का पिवट करीब 959 है, उस पर और भी एवरेज कर लेंगे। तो पहला आप लोग यहाँ पे कुछ क्वांटिटी अगर सपोर्ट लेने की कोशिश करता है, ऐसे तो हम लोग को उस दिन खास कोई सपोर्ट दिखा नहीं था, तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल अगर दिखता है 3-4 परसेंट का हैप्पीएस्ट माइंड में तो बाई करके चले, कोई इशू नहीं होगा। और अगला स्टॉक की बात करें दोस्तों तो ये है IEX Indian energy exchange, जहाँ पे पावर कंपनीज अपना इलेक्ट्रिसिटी यूनिट ट्रेड करता है। एक डेट फ्री स्टॉक है और पास्ट में हम लोग को मल्टी बैगर रिटर्न भी निकाल करके दिया है। और हम लोग बात करें तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो इसका भी थोड़ा हाई हो चुका है, क्योंकि हम लोग को IEX में लगातार अप ट्रेंड का दौर पिछले एक डेढ़ साल से देखने को मिल रहा था। और फिलहाल की हम लोग बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था और यहाँ पे हम लोग को डबल टॉप जैसा भी दिखा था। तो इस लोकेशन पे और इस लोकेशन पे भी हम लोग कुछ बोले थे, आप लोग कुछ प्रॉफिट बुक कर ले IEX में अगर बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में बाई करके चले हैं और नीचे के प्राइस पे ले चुके हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा होगा। तो मान लीजिए 10 स्टॉक है तो 3-4 स्टॉक आप प्रॉफिट बुक कर लें IEX में, ऐसा हम लोग ने पिछले वीडियोस में बात किया था। तो फिलहाल अगर फ्रेश एंट्री बनाना है तो थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी ट्रायंगुलर पैटर्न है और ब्रेकआउट नीचे की तरफ हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो उसके बाद बड़ा मोमेंटम हम लोग को नीचे की तरफ दिख सकता है और IEX का प्राइस और भी फॉल करके पहला तो 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब तक आ सकता है। तो फिलहाल IEX में वेट एंड वॉच करना है, कोई बाई इनिशिएट नहीं करना है। और 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के पास अगर कुछ सपोर्ट लेता है तो हम लोग बाई का सोचेंगे। क्वालिटी स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में आपको ज़रूर वेल्थ बना करके देगा IEX, इसलिए ये तो हमारे पोर्टफोलियो में ज़रूर होना चाहिए। और अगला स्टॉक जो रिटेलर का बेहद ही फेवरेट स्टॉक है टाटा पावर, और इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो चार्जिंग स्टेशन लगेगा उसमें एक मार्केट लीडर कंपनी है। अभी तक कंपनी ने करीब 1000 ईवी चार्जिंग स्टेशन लगा चुका है और कंपनी का प्लान है नेक्स्ट फाइव इयर्स में करीब 10,000 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगाने का। तो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट इसका बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है टाटा पावर का। तो इसमें भी हम लोग को कुछ एंट्री बनाकर अगर चलना होगा तो हम लोग चल सकते हैं, लेकिन फिलहाल की हम लोग अगर बात करें तो प्राइस 200 डेज़ की मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था।
तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग बात करते हैं कि कुछ प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, लेकिन उसके बाद से हम लोग को लगातार साइडवेज मोमेंटम दिख रहा है टाटा पावर में और बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन दिख रहा है। तो दोनों तरफ की ब्रेकआउट पॉसिबिलिटी है। अगर मान लीजिए ऊपर की तरफ हम लोग को ब्रेकआउट दिखता है तो बहुत ही अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा, नहीं तो फिर प्राइस फॉल करके 200 डेज के मूविंग एवरेज के पास आएगा। तो इसमें अभी हम लोग को कोई एंट्री बनाने का समय नहीं है, क्योंकि पहला रेजिस्टेंस इसको यहाँ पे मिलेगा करीब 255 के प्राइस पे इसको रेजिस्टेंस मिलेगा, क्योंकि पिछले बार भी यहीं से प्राइस टर्न लिया था। तो यहाँ पे अच्छा खासा इसको रेजिस्टेंस है दोस्तों, तो इसको ब्रेकआउट हम लोग को ऊपर की तरफ देता है तो बाई करेंगे, नहीं तो बढ़िया सा फॉल देखने को मिल सकता है। तो इसलिए अगर नीचे के प्राइस पे अगर बाई कर चुके हैं हैवी क्वांटिटी और अच्छा प्रॉफिट में बैठे हुए हैं टाटा पावर में, तो कुछ क्वांटिटी आप लोग इसमें प्रॉफिट बुक करें और फिर से 200 डेज़ के पास आएगा तो अपना फिर से क्वांटिटी को इंक्रीज़ कर लीजिएगा। ऐसे आपका रिटर्न भी इन्हांस हो जाएगा और आपको ट्रैप्ड होने का भी पॉसिबिलिटी बहुत कम होगा। और अगला स्टॉक की बात करें तो कैम्स बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है और ये भी रिटेलर्स का एक फेवरेट स्टॉक रहा है और म्यूचुअल फंड ट्रांसफ़र एजेंसी का काम करता है, एक डेट फ्री स्टॉक है और इसमें हम लोग को लगातार डाउन ट्रेंड का दौर दिख रहा था। पास्ट में हम लोग लिस्टिंग के बाद देखे थे कि बहुत ही अच्छा बुलिश मोमेंटम ऊपर की तरफ हम लोग को देखने को मिला था और उसके बाद से लगातार हम लोग को गिरावट दिख रहा है। तो फिलहाल प्राइस की हम लोग बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब आ चुका है। तो हम लोग ऐसे पोजीशन में ही बाई करना, फर्स्ट एंट्री लेना पसंद करते हैं जब प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब चले। और हम लोग को एक डब्लू पैटर्न भी दिख रहा है। पिछले वीडियोस में भी हम लोग कैम्स के बारे में बात किए थे कि एक डब्लू पैटर्न का फॉर्मेशन हम लोग को दिख रहा है और यहाँ पे एक परफेक्ट हैमर कैंडल भी बना है। तो नेक्स्ट डे यहाँ पे हम लोग को इन्वर्टेड हैमर भी दिखा है जो कि बियरिश साइन देता है। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का आप लोग वेट करें 3-4 परसेंट का कैम्स में, उसके बाद इसमें एंट्री ले सकते हैं। फर्स्ट एंट्री भी लेना है तो ले सकते हैं, अगर ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं तो कुछ एवरेज कर सकते हैं। तो कैम्स में दोनों काम आप लोग कर सकते हैं दोस्तों। नया एंट्री भी आप लोग को लेना है तो ले सकते हैं और एवरेज भी करना है तो कैम्स में आराम से करें, कोई बेझिझक होकर करना है, कोई डरने वाली बात नहीं है। लॉन्ग टर्म में ज़रूर वेल्थ बनाएगा। और थोड़ा सा हम लोग को कैम्स का शेयर होल्डिंग पैटर्न पर भी गौर करना चाहिए, क्योंकि हम लोग को प्रोमोटर्स का स्टेक थोड़ा कम होते हुए दिखा है। जहां प्रोमोटर्स सितंबर क्वार्टर में 30.96% का होल्डिंग रखते थे, वहीं दिसंबर के क्वार्टर में हम लोग देख रहे हैं 23.75% का होल्डिंग रखे हैं। तो इसी कारण हम लोग को प्राइस में लगातार फॉल देखने को मिल रहा है, क्योंकि प्रमोटर्स ने थोड़ा स्टेक अपना घटाया है, करीब 7% स्टेक अपना कम किया है। लेकिन वहीं हम लोग एफ I Is की होल्डिंग की बात करें दोस्तों तो हम लोग को अच्छा खासा इंक्रीज होते हुए दिखा है। जहां पिछले क्वार्टर में 26.49% का होल्डिंग था, वहीं दिसंबर 2021 के क्वार्टर में करीब 30.43% का होल्डिंग हो चुका है। तो अच्छा खासा इंक्रीज हम लोग को एफ I Is की होल्डिंग में होते हुए दिख रहा है। और डी I Is ने कुछ स्टेक घटाया है, करीब 15.15% का होल्डिंग पिछले क्वार्टर में था, वहीं इस क्वार्टर में करीब 13.25% का होल्डिंग रह गया है। वहीं हम लोग पब्लिक की बात करें तो पब्लिक ने बहुत ही अच्छा इसमें इंक्रीज दिखा रहे हैं।
करीब 27.40 परसेंट का होल्डिंग पिछले क्वार्टर में था, वही बढ़ के हो चुका है 32.57 परसेंट। तो बोथ पब्लिक और एफ दोनों ने अपना स्टेक बढ़ाया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एफ का होल्डिंग बढ़ना ही इस स्टॉक के लिए बहुत ही शुभ संकेत है और हम लोग को भी इस स्टॉक में बाई करना है, क्योंकि हम लोग जान रहे हैं दोस्तों डीमेट अकाउंट इंडिया में बहुत ही कम खुला है और जैसे जैसे म्यूचुअल फंड, शेयर मार्केट ये सब में लोगों का इन्फ्लो बढ़ेगा तो कैम्स का भी बिजनेस ग्रो करेगा। एक मोनोपोलिस्टिक बिजनेस है, करीब 97 परसेंट मार्केट शेयर रखता है, तो इसलिए हम लोग को कैम्स में भी अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और आज का हमारा लास्ट स्टॉक है दोस्तों डाबर, और डाबर इंडिया की एक लीडिंग एफएमसीजी कंपनी है और इसमें भी हम लोग लगातार गिरावट देख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे एफएमसीजी स्टॉक हम लोग को लगातार अभी गिरावट के दौर से हम लोग को जाते हुए दिख रहे हैं। जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर, आपका डाटा कंज्यूमर सभी अभी डाउन ट्रेंड में चल रहे थे, तो उसी तरह डाबर में भी हम लोग देख रहे हैं लगातार हम लोग को टॉप से गिरावट देखने को मिल रहा है। टॉप करीब 650 का बना करके अभी प्राइस फिलहाल आपको चल रहा है करीब 533 के प्राइस पे। तो आप लोग को बहुत ही अच्छा खासा डिस्काउंट पे डाबर मिल रहा है। और जो हम लोग मेथड में भी बात करते हैं कि अगर प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में चले तो पहला एंट्री ले लिया जाता है और फिर और भी नीचे आता है तो नीचे का पिवट देख के हम लोग अपना एंट्री को बनाते हैं। लेकिन फिलहाल की बात करें तो डाबर में हम लोग को लगातार डाउन ट्रेंड दिख रहा है और इस पिवट पे करीब 528 वाला पिवट पे हम लोग को कोई सपोर्ट अभी लेते हुए नहीं दिखा है। और बड़ा सा रेड कैंडल है, उसके बाद इन्वर्टेड हैमर है जो कि बियरिश साइन ही बताता है। तो इसमें थोड़ा वेट एंड वॉच कर ले, अगर यहाँ पे कुछ सपोर्ट लेगा तो ठीक है, नहीं तो नीचे का पिवट पे आ सकता है और नीचे का पिवट करीब 480 पे है, तो अच्छा खासा इसमें डाउन ट्रेंड और भी हो सकता है। तो इसलिए इसमें थोड़ा सा वेट एंड वॉच करें दोस्तों, क्योंकि अच्छा खासा डाउन ट्रेंड चल रहा है और 528 पिवट को भी लगता है ब्रेक कर सकता है। तो इसलिए हम लोग ज़्यादा डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करेंगे। पहला एंट्री अगर करना है तो यहाँ पे अगर सपोर्ट लगा तो कर लीजिएगा, नहीं तो 480 के पिवट पे आप बाई कर सकते हैं। कुछ एफएमसीजी स्टॉक में भी आप लोग एंट्री बनाएं, क्योंकि ज़्यादा ग्रोथ स्टॉक भी रखने से थोड़ा पोर्टफोलियो वल्नरेबल हो जाता है। तो एफएमसीजी कंपनीज आपको थोड़ा कम रिटर्न देगा, लेकिन आपके पोर्टफोलियो को स्टेबिलिटी प्रदान करता है। तो एफएमसीजी लीडिंग एफएमसीजी कंपनी में ही बाई करके चले, डाबर उनमें से एक है। तो होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।